Hello everyone, my name is Ashpreet और आज हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रेड टेंथ की बहुत interesting poem The Tale of Custard the Dragon by Ogden Nash. इस पोम में एक लड़की है बेलिंडा और उसके चार पेट्स हैं, किटन, माउस, डॉग और एक ड्रैगन। और ये पोम बताती है कि किस तरीके से कुछ लोग अपनी जो इमेज है वो कुछ और रिवील करते हैं, बट जब टाइम आता है तो वो कुछ और एक्ट करते हैं, बिल्कुल डरपोक के तरीके से एक्ट करते हैं। तो चलिए पोम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट और सेकंड स्टेंजा को अगर हम क्लब करें और बात की जाए तो उसमें ये बताया गया है कि एक वाइट हाउस के अंदर एक लड़की रहती थी जिसका नाम था बेलिंडा और उसके चार पेट्स थे। पहले वाला एक ब्लैक कलर का किटन, सेकंड एक ग्रे कलर का माउस, थर्ड एक छोटा सा येलो कलर का डॉग और फोर्थ एक छोटा सा ड्रैगन। और उनके पास एक लिटिल छोटा सा रेड कलर का वैगन भी था, व्हीकल। सो बेलिंडा ने सब पेट्स के कुछ कुछ नाम रखे हुए थे। फॉर एग्जाम्पल, अगर छोटे ब्लैक किटन की बात की जाए, उसका नाम रखा गया था इंक। अगर हम ग्रे माउस की बात करें, उसका नाम रखा गया था ब्लिंक। और अगर हम छोटे डॉग की बात करें, उसका नाम था मस्टर्ड। लेकिन जो हमारा ड्रैगन था उसको बोला जाता था एक कावर्ड, तुम बहुत डरपोक हो, तो इसीलिए उसको नाम भी दिया गया था एक स्पेशल कस्टर्ड। थर्ड और फोर्थ स्टैंजा के अंदर समझाया गया है कि ड्रैगन, जिसको हम कावर्ड बोलते थे, जिसका नाम कस्टर्ड रखा गया था, वो कैसा दिखता था। बेसिकली जो कस्टर्ड था उसके बड़े बड़े दांत थे। इनफैक्ट उसकी बॉडी के ऊपर स्पाइक्स भी थे, तीखे तीखे प्रोजेक्शंस, और उसके नीचे उसके स्केल्स थे, वैसे ही स्केल्स जैसे आप मैमल्स के देखते हो, फिश के देखते हो, जो वाटर में क्रीचर्स रहते हैं। अगर उसके माउथ की बात की जाए तो it was like a fireplace. Nose की बात की जाए तो वो चिमनी थी जहां से धुआं निकलता था। एंड उसके जो फीट थे वो जब पैर रखता था बहुत आवाज करते थे और छोटे छोटे नाइफ के साथ कंपेयर किया गया जैसे डैगर्स होते हैं। तो ये सब बताते हुए पोइट बताते हैं कि जो बेलिंडा थी वो बहुत ब्रेव थी। वो इतनी ब्रेव थी जितने बहुत सारे बियर्स इकट्ठे हो जाए तो उसकी ब्रेवरी उन बियर्स के साथ कंपेयर की जा सकती है।
अगर इंक म्याऊ और ब्लिंक की बात की जाए तो वो बोलते थे कि हम तो इतने ब्रेव हैं कि हम लाइन को भी स्टेयर से नीचे भगा सकते हैं। और अगर हम बात करें मस्टर्ड की, जो उनका डॉग था, वो तो इतना ब्रेव था कि वो ऐसे एक्ट करता था जैसे टाइगर गुस्से में एक्ट करे। और इन सब के बीच में अगर हम बात करते हैं कस्टर्ड की, जो कि ड्रैगन था, वो तो हमेशा बोलता था कि प्लीज़ मैं बिल्कुल ब्रेव नहीं हूँ, मेरे को मेरे केज में डाल दो, मुझे सेफ्टी की बहुत ज़रूरत है, मुझे रहने के लिए एक सेफ केज दे दो। Moving on to fifth and sixth stanza, इसमें पोइट ये बताते हैं कि जो बेलिंडा है वो कस्टर्ड, जो कि ड्रैगन का नाम है, उसको बहुत तंग करती थी, उसको बहुत गिगल करती थी, ऐसे गुदगुदी करती थी। एंड जो हमारे इंक है, ब्लिंक है या जो हमारा मस्टर्ड डॉग है, वो उसको रूडली एक कैरेक्टर का नाम देते थे पर्सिवल, जो एक गार्ड भी था किंग के लिए और साथ के साथ वो पुरानी टेल्स में, रोमांस में अपने बचपने के लिए जाना चाहता था। Not very smart. सो कहने का मतलब ये था कि जो कस्टर्ड है वो पर्सिवल है, मतलब वो बड़ा तो है, ब्रेव भी है, लेकिन अपने बचपने के लिए बहुत मशहूर है। तो एक दिन वो लोग सब अपने वो रेड वैगन के अंदर बैठे थे और जो बेलिंडा थी और बाकी सब कस्टर्ड का मजाक उड़ा रहे थे। तो बेलिंडा इतनी जोर जोर से हंस रही थी, इतनी जोर जोर से हंस रही थी, ऐसे लग रहा था कि वो पूरे घर को हिला रही है। और जो माउस था ब्लिंक, वो अपने तरीके से अपनी आवाज में हंस रहा था। अगर हम बात करें इंक और मस्टर्ड की, तो वो मजाक उड़ाते हुए ड्रैगन को पूछ रहे थे, तुम्हारी एज क्या है? और इस सब में हमारा जो कस्टर्ड ड्रैगन है वो सबको यही रिक्वेस्ट कर रहा था कि प्लीज़ प्लीज़ मुझे टीज मत करो, मुझे एक सेफ केज दे दो। So now moving on to seventh and eighth stanza. Suddenly Belinda, Ink, Blink, Mustard सब लोगों ने एक अजीब सी आवाज सुनी।
और उस टाइम पे मस्टर्ड ने पार्क करने की कोशिश की और इधर उधर देखने की कोशिश की कि आखिर कैसी आवाज़ है ये, किसकी आवाज़ है। बहुत अनफेमिलियर लग रही है और डॉग्स तो रिएक्ट करते हैं। इंक और बेलिंडा वो ज़ोर से चिल्लाए फॉर हेल्प। वो लोग इतनी ज़ोर से इसलिए चिल्लाए क्योंकि उन लोगों ने एक रॉबर को, एक पायरेट को विंडो से ऊपर आते हुए देख लिया था। उसके एक हाथ में पिस्टल, दूसरे हाथ में पिस्टल और उसके दांतों के बीच में एक नाइफ था, एक स्वॉर्ड था, छोटे वाला नाइफ। उसको देखकर कोई भी बोल सकता था कि यहाँ पर अच्छी इंटेंशन से ये आया नहीं। इनफैक्ट उसकी ब्लैक बियर्ड और एक जो लेग थी वो भी वुड की थी और वो यहाँ पर इन सबको हार्म करने के लिए आया। Now moving on to nine, tenth and eleventh stanza. Belinda ये सब देखकर हक्की बक्की रह गई। उसके चेहरे का रंग उतर गया। जो मस्टर्ड डॉग था, इवन वो रोती हुई आवाज निकालकर फटाफट भाग गया। इंक की बात की जाए, उसने फटाफट अपना रास्ता निकाल लिया, वो भी भाग गई। और जो छोटा वाला माउस था, बड़े ही स्मार्टली अपने आप को हाइड करता हुआ अपने होल में घुस गया। अब इस टाइम पे जो हमने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था वो हुआ। कस्टर्ड द ड्रैगन वो आ गया पायरेट के आगे और वो अपने मुंह से जैसे इंजन स्नॉट करते हुए आवाज निकालता है, हा हा करके आवाज निकाल रहा था और उसकी टेल ऐसे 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 बज रही थी और आवाज कर रही थी। वो आवाज बिल्कुल ऐसे हो रही थी जैसे अंडरग्राउंड प्रिजन्स में लोगों को मारते हुए कई बार आवाज आती है ना, बिल्कुल वैसी आवाज। और इस टाइम पे वो जो जैंगलिंग साउंड थी, क्लैटरिंग साउंड थी, वो सुनकर रॉबर एकदम से स्टिल हो गया, क्योंकि जो कस्टर्ड ड्रैगन था वो रॉबर के ऊपर ऐसे अटैक करने गया जैसे वो रॉबिन बर्ड नहीं होता, जब वो एक वॉर्म देख ले तो उसका टारगेट वो बन जाता है और वो जाके उसको खा लेता है। तो बिल्कुल वैसे कस्टर्ड द ड्रैगन ने अटैक किया पायरेट को, रॉबर को। अब ये देखकर जो पायरेट था उसका मुंह खुला का खुला रह गया। इनफैक्ट उसने अपनी बॉटल निकाली, खोलकर जो ड्रिंक थी बॉटल के अंदर पॉकेट में, वो फटाफट पी ली उसने, जैसे पोपोय द सेलर मैन में पोपोय स्पिनच खाता है। ब्रूनो को देखकर सेम टू सेम। अब रॉबर ने अपने आप को बचाने के लिए दो बुलेट्स फायर की, ठिशक्याओ ठिशक्याओ, बट अनफॉर्चुनेटली वो बिल्कुल भी हिट नहीं की ड्रैगन को। और इतनी देर में ड्रैगन ने उसको पकड़ा और खा गया। Now moving on to the next stanza, 12, 13 and 14th. Pirate या रॉबर की डेथ पे कोई भी नहीं रोया। इनफैक्ट बेलिंडा ने जाकर फटाफट कस्टर्ड को हग किया एंड बाकी सब लोग आकर मेड बी मस्टर्ड उसको लिक करने लगे। कोई भी नहीं रोया। सब लोग उसके आसपास इंक ब्लिंक डांस करने लगे कि अरे वाह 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 वाह, मार दिया मार दिया पायरेट को। बट जल्दी ही सबने अपने अपने क्लेम्स देने शुरू कर दिए। सबसे पहले बोला हमारा डॉग मस्टर्ड, कहता वो तो मैं जरा कंफ्यूज हो गया था, वरना मैं तो आपसे डबल ब्रेवरी दिखाता, twice as brave as Custard. तो ये सब देखकर इंक और ब्लिंक क्यों पीछे रहे? वो कहते अरे हम तो इससे तिगना ब्रेव एक्ट करते, मतलब अगर हम इतने कंफ्यूज नहीं होते। तो इन सब की बातें सुनकर कस्टर्ड जो ड्रैगन था वो शांत था और सबकी बात से अग्री कर रहा था कि बिल्कुल ठीक है, आप लोग मेरे से भी ब्रेव हो। Moving on to the last stanzas, ये रेपिटेशन है फर्स्ट और फोर्थ स्टेंजा की, और इसमें ये बताया गया है कि पुरानी आदतें इतनी जल्दी छूटती नहीं है। मतलब सबने इस इंसिडेंट से भी कुछ नहीं सीखा। बेलिंडा अभी भी अपने वाइट से कलर के हाउस में रहती है, एक रेड कलर का वैगन है उसके पास, चार पेट्स हैं जिनके अलग-अलग नाम हैं, येलो कलर का डॉग है मस्टर्ड, और एक कावर्ड डरपोक ड्रैगन है जिसका नाम है कस्टर्ड, एक और पेट है ब्लैक कलर की किटन, एंड इन फैक्ट एक माउस भी है। और जो ड्रैगन है वो अभी भी सब लोगों को यही बोलता है कि मुझे प्लीज़ मेरा केज दे दो, मैं अपने आप को ज़्यादा सेफ वहीं पे मानता हूँ। तो ये थी हम लोगों की आज की पोम, एंड आई होप कि आप लोगों को पसंद आई होगी, समझ आई होगी। So till we meet next, take care, and अगर आपको पसंद आया session so do like, share and subscribe. Thank you.